Welcome our YouTube channel Gs with ashu. Bihar प्रधान शिक्षक के लिए संभावित प्रश्नों को देखने वाले हैं इस वीडियो में। इसमें सारे के सारे प्रश्न बहुत ही सिलेक्टेड दिए गए हैं जो आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से चमकीला ग्रह कौन सा है? चमकीला ग्रह है शुक्र ग्रह। भोर का तारा या शाम का तारा शुक्र ग्रह को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का हिंदू कैलेंडर निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? भारत का हिंदू कैलेंडर आधारित है शक युग पर। अगला प्रश्न है, वायु दाब किस यंत्र की सहायता से मापा जाता है? वायु दाब मापा जाता है बैरोमीटर से। अगला प्रश्न है, चंगेज खां किस देश का निवासी था? चंगेज खां निवासी था मंगोलिया का। क्वेश्चन नंबर पाँच जो कि गलत दिया गया है इसलिए इसे छोड़ देते हैं। अगला प्रश्न है, चौदह वर्ष से कम उम्र को बच्चों को जोखिम भरे काम पर न लगाना किस अधिकार के प्रति संरक्षण है? तो दोस्तों यह संरक्षण है शोषण के विरुद्ध, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। संविधान की आत्मा कहते हैं प्रस्तावना को, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, पंद्रहवीं सदी के अंत में भारत में वास्को डी गामा का पदार्पण कहाँ हुआ था? कहाँ हुआ था? तो कालीकट में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, यदि चंद्रमा पर बम विस्फोट हो तो उसकी आवाज़ पृथ्वी पर कितने समय बाद सुनाई देगी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि सुनाई नहीं देगी। अगला प्रश्न है, जल की कठोरता किसके कारण होती है? जल की कठोरता होती है सोडियम बाइकार्बोनेट के कारण। अगला प्रश्न है, विषुवत रेखा पर दिन होता है? विषुवत रेखा पर दिन होता है बारह घंटे का। अगला प्रश्न देखते हैं, नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व कौन सा है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व है कैडमियम।
अगला प्रश्न देखते हैं, किस महिला को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है? भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है मैडम भिकाजी कामा को। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति होते हैं? राज्यसभा के सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, पीतल एक मिश्र धातु है जबकि वायु है एक पीतल एक मिश्र धातु है जबकि वायु है एक मिश्रण। अगला प्रश्न देखते हैं, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है डायबिटीज। अगला प्रश्न है, सूर्य में नाभिकीय ईंधन है? सूर्य में नाभिकीय ईंधन है हाइड्रोजन। अगला प्रश्न है, भारत में योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? भारत में योजना आयोग की स्थापना की गई थी 1950 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था? गदर पार्टी का मुख्यालय था सैन फ्रांसिस्को में। अगला प्रश्न है, बीबी का मकबरा स्थित है? बीबी का मकबरा स्थित है औरंगाबाद महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, बंगाल के पाल वंश का संस्थापक कौन था? बंगाल के पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन स्तनधारी नहीं है? स्तनधारी नहीं है वो है डॉल्फिन। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ में कितने सदस्य देश हैं? तो दोस्तों डब्ल्यूटीओ में वर्तमान एक सौ चौंसठ सदस्य देश हैं, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत में संवैधानिक सुधार संबंधी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट कब प्रकाशित हुई थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत में संवैधानिक सुधार संबंधी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट प्रकाशित हुई थी 1918 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं, डैश का प्रयोग करके दूध में पानी की मिलावट की जांच की जा सकती है। आंसर हो जाएगा option number C, lactometer. Lactometer का प्रयोग करके दूध में पानी की मिलावट की जांच की जा सकती है। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे का अनुसंधान, डिजाइन और मानव संस्था आर एन डी ए विभाग किस स्थान पर स्थित है? तो दोस्तों यह स्थित है लखनऊ में। अगला प्रश्न है, डिकी डोलमा संबंधित है? डिकी डोलमा संबंधित है पर्वतारोहण से, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंगों में से किसकी तरंगदैर्ध्य अधिकतम होती है?
अधिकतम होती है अवरक्त किरणों की। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम अस्थायी सेना का निर्माण किया था? सर्वप्रथम अस्थायी सेना का निर्माण किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा दिया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत पर प्रथम बार आक्रमण करने वाला विदेशी कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत पर प्रथम बार आक्रमण करने वाला विदेशी था सिकंदर महान। अगला प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था? स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था बंगाल विभाजन विरोधी आंदोलन के समय। अगला प्रश्न है, हंसाने वाली गैस रसायन शास्त्र की भाषा में जानी जाती है? हंसाने वाली गैस जानी जाती है N2O के नाम से। अगला प्रश्न देखते हैं, बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? बल्ब का तंतु बना होता है टंगस्टन का। अगला प्रश्न है, जब बाबर ने पहली बार भारत पर आक्रमण किया था तो उस समय दिल्ली सल्तनत के तख्त पर कौन विराजमान था? जब बाबर ने पहली बार भारत पर आक्रमण किया था तो उस समय दिल्ली सल्तनत के तख्त पर विराजमान था इब्राहिम लोदी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिकारी की नियुक्ति प्रधानमंत्री की राय पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश का, राज्यों के राज्यपाल का तथा संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष का। अगला प्रश्न देखते हैं, सेबी किसका प्रतीक है? सेबी प्रतीक है Securities and Exchange Board of India का। सेबी की स्थापना 1988 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? केंद्रीय मंत्री परिषद उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन-कौन से रंग प्राथमिक रंग की श्रेणी में आते हैं? प्राथमिक रंग की श्रेणी में आते हैं वह रंग है नीला, हरा एवं लाल, आरजीबी। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा, यानी कि सीएसओ। सीएसओ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। अगला प्रश्न है, ऊंचाई पर खाना देर से क्यों बनता है?
ऊंचाई पर खाना देर इसलिए बनता है क्योंकि वायुमंडलीय दाब घट जाता है। अगला प्रश्न है, सूक्ष्मदर्शी का आविष्कारक कौन थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार थे जेड जॉनसन। अगला प्रश्न है, रोलेट एक्ट कब पारित हुआ था? रोलेट एक्ट पारित हुआ था 1919 में। अगला प्रश्न देखते हैं, मानव शरीर में कौन सा पदार्थ ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है? तो दोस्तों वह पदार्थ है कार्बोहाइड्रेट। अगला प्रश्न है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है प्रोटीन। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति का प्रारंभ किस वर्ष किया गया था? हरित क्रांति का प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सीमा पाकिस्तान के साथ सर्वाधिक लंबी है? सर्वाधिक लंबी है राजस्थान से। अगला प्रश्न देखते हैं, साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर जो प्रभाव पड़ता है वह है घट जाता है। अगला प्रश्न है, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया था वाटसन एम क्रिक ने, ऑप्शन नंबर सी। अगला और अंतिम प्रश्न है, भारत में काजू उत्पादन में मुख्य राज्य कौन से हैं? भारत में काजू उत्पादन में मुख्य राज्य है Kerala, option number A. Thank you.